घूंघट की आड़ से दिलबर का दीदार अधूरा रहता है। Hello students, welcome to CUET Wallah। और आज के सेशन में अभी मैं जल्द में आपको बता देता हूं। तो CUET ने ये दो नोटिस जारी किए हैं, ठीक है, आंसर की से रिलेटेड, तो वो मैं एक्सप्लेन कर देता हूं। बाकी काफी सारे बच्चों की ये डाउट है कि अभी तक आंसर की नहीं आई है, बिल्कुल सही बात है, मैंने अभी दो मिनट पहले चेक किया है, नहीं आया है, ठीक है। इन्होंने नोटिस में मेंशन कर दिया है कब आएगा और काफी स्टूडेंट्स ने कॉल भी किया था। तो मैं बता देता हूं, ये पहली जो पीडीएफ है वो मैं एक्सप्लेन करता हूं। तो इसमें ऊपर तो यही सब इन्होंने लिखा है, हमने इतने दिन में एग्जाम करवाया, बड़ा अचीवमेंट है हमारा, ये सब ब्ला ब्ला ब्ला, ठीक है। फिर उसके बाद आ, इन्होंने ये कहा है कि the question papers with recorded responses will be available by today evening. Exact time नहीं बताया, जब भी आएगी उसके बाद हम लोग एक लाइव सेशन कर लेंगे ताकि आप लोगों को पूरा आइडिया मिल जाएगा कि आंसर की को कैसे चेक करना है, करेक्ट ऑप्शन कैसे टिक करना है, क्या करना है, पीडीएफ कैसे अपलोड करना है, पूरा एक सेशन ले लेंगे। I guess पंद्रह मिनट का काफी होगा, तो एक लाइव सेशन भी कर लूंगा कि चैलेंज कैसे करना है, ठीक है। आज हुआ तो आज, अगर मान लो इन्होंने अभी टाइम पे निकाल दिया तो नहीं तो कल कर लेंगे, ठीक है। तब तक आप एक बार पेपर देख लेना पूरा। तो एक तो ये कह रहे हैं कि भाई टुडे इवनिंग हो सकता है सात बजे आ जाए, आठ बजे, नौ बजे, दस बजे, कभी भी आ सकता है, ठीक है। दूसरी बात, अब पहले अंकल जी ने तो ये बोल दिया था कि अट्ठाईस से लेके तीस तारीख तक होगा, पर वही है कि अभी आंसर की आई ही नहीं है, तो इस वजह से इन्होंने अपडेट किया है ट्वेंटी नाइन जून, आज से लेके जब भी पेपर आएगा, फर्स्ट ऑफ जुलाई रात को साढ़े ग्यारह बजे तक। लेकिन आप चैलेंज तब तक कर सकते हो और पेमेंट जो है उसके लिए बीस मिनट एक्स्ट्रा दे रहे हैं, तो फर्स्ट ऑफ जुलाई इलेवन फिफ्टी, आपके पास फिर भी दो ही दिन है। आज अगर दस बजे आता है और परसों एक तारीख को दस बजे तक, क्योंकि जून का महीना सिर्फ तीस दिन का होता है। तो ये हो गया, हमारे पास दो दिन मिलेंगे। उसके अलावा और इसमें काम की चीज बताऊं, इन्होंने बोला है the result will be prepared and declared by mid July. वही जो मैंने आपको बताया था दस से पंद्रह जुलाई के बीच, और हो सकता है कि दो चार दिन ऊपर भी ले लें, तो मतलब अपना जो है पंद्रह से बीस जुलाई तक आ ही जाएगा, ठीक है, रिजल्ट आ जाएगा, उसके बारे में ये चीज बोल रहे हैं। अच्छा, ये एक काम की चीज है, ये वाली सुनो, अब इसके बारे में बताता हूं। Challenges accepted against any answer key, अगर वो एक्सेप्ट कर लेते हैं चैलेंज की, हाँ आपने सही बोला है, इसका आंसर ये होगा, will be applicable to all candidates who would have attempted the corresponding question. मान लो कि क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स गलत है, ठीक है, ये लोग कह रहे हैं कि उसका जो ऑप्शन है इन्होंने भी बताया, लेकिन आपने सी बताया और इनको लगा कि हाँ सी सही है, तो ये उनको प्लस फाइव देंगे जिन्होंने वो सवाल अटेम्प्ट किया है, उनको नहीं देंगे जिन्होंने ये सवाल स्किप कर लिया है, उनको नहीं मिलेगा। ये यहाँ पे who would have attempted the corresponding question. इसके अलावा आगे चलूं इनके बारे में तो वही है कि आप जो है इन नंबर पे कॉल कर सकते हैं, अगर उठा ले तो ठीक है। और उसके बाद इन्होंने पूरा एक्सप्लेन कर रखा है कि procedure for challenge of answer key, ये मैंने जो कल एक्सप्लेन किया था 2022 वाला वही सेम है, कुछ नहीं। आपको पहले तो लॉगिन करना है, फिर एक ऐसा एक टैब दिखाई देगा, व्यू या चैलेंज आंसर की बटन दिखाई देगा, अभी नहीं आया है, वो जब आएगा तब दिखेगा। क्वेश्चन आईडी होगा, सामने करेक्ट ऑप्शन की आईडी देगा, ठीक है, correct options stands for the most appropriate answer key to be used by NTA. फिर आपको if you wish to challenge this option you may use any one और more of the options given in the next five column by clicking the check box. वो कैसे हुआ क्या होगा वो आने दो एक बार, फिर मैं लाइव में पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा, आपके जो भी डाउट हो वो भी पूछ लेना। तब तक आप पेपर देख लेना कैसा है क्या है, आ, मतलब कहाँ कैसे चैलेंज करना है, जो भी डाउट आ रहा है मुझे लाइव क्लास में बता देना, मैं एक्सप्लेन कर दूंगा बेटा, ठीक है बेटा। फिर है after clicking on your desired option ID for challenge scroll down and click on submit and review claim. उसके बाद आपको वही है कि you must ensure to select the required options before involve, uh, moving further. You will see a display of all the question IDs and options you have challenged. You may still modify your selection by, मतलब आपने बी लगाया लेकिन फिर आपको लगता है कि नहीं डी होना चाहिए या गलती से कर दिया क्लिक, तो आप उसको मॉडिफाई भी कर सकते हो। उसके बाद चैलेंज करोगे और फिर save claim and pay fee. Fee pay करने के बाद आपका कोई मॉडिफिकेशन अलाउ नहीं है और दो सौ रुपए लेंगे एक सवाल को चैलेंज करने के। तो ये इस पीडीएफ के बारे में था। अच्छा, दूसरा एक और इन्होंने पीडीएफ ये डाला हुआ है, इसको ओपन करते हैं। इसमें क्या है, 704 पेजेस का पीडीएफ है। दो दिन में आप लोग कैसे कितना क्या देखोगे, इसके लिए डरो मत। इन्होंने पूरा, मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ एक्चुअली इसमें है क्या और दिया क्या है इन्होंने। इसमें क्या है, पूरा डेट वाइज दिया है। ट्वेंटी फर्स्ट मई को जो पेपर हुआ था शिफ्ट वन में इंग्लिश का, उसके बारे में इधर क्वेश्चन की आईडी है, इधर करेक्ट ऑप्शन की आईडी है। अब जैसे करेक्ट ऑप्शन जितने भी उनमें से जो करेक्ट ऑप्शन है उसकी आईडी यहाँ पे है, वो पेपर के टाइम पे मैं दिखा दूंगा। फिर ये जैसे शिफ्ट वन इक्कीस का ही जो है जनरल टेस्ट का पेपर था उसका करेक्ट ऑप्शन, फिर इधर क्वेश्चन आईडी। इसी तरीके से शिफ्ट वन के अंदर जनरल टेस्ट का जो था ये और भी मतलब सवाल उसमें ज्यादा होते हैं ना, सिक्सटी क्वेश्चन होते हैं, तो ये वो रह, उसका रह गया। और फिर हम नीचे चलेंगे तो ये अभी शिफ्ट वन, शिफ्ट वन, अब शिफ्ट टू का आगे आगे ट्वेंटी फर्स्ट का ये आ गया। अच्छा एक चीज आप एक नोटिस करोगे, यहाँ पे देखो क्या लिखा आ रहा है, ड्रॉप। इसका मतलब समझ रहे हो, ड्रॉप का मतलब है कि ये सवाल इन्होंने ड्रॉप कर दिया है। पेपर बनाने के बाद, पेपर देने के बाद, पेपर करवाने के बाद अब इन्हें रियलाइज हुआ कि ओ ये सवाल तो गलत है, ये तो सवाल ही गलत है, तो फिर इन्होंने बाद में ड्रॉप किया। अब ये चीज हो रही है इनके लेवल पे, इससे बढ़िया तो पेपर हाँ अपन ही बना लेते, ड्रॉप कर रहे हैं। देखो कितने सवाल ड्रॉप है, ये तो छोड़ो, मैं नीचे अगर दिखाऊं, ये देखो पूरा सात सौ पेज का सारी शिफ्ट का इसके अंदर है।
देखो अब यहाँ पे, जैसे ये लास्ट पेज का मैं दिखाऊं तो ये जैसे टीचिंग एप्टीट्यूड का हो गया 23 जून को जो हुआ शिफ्ट थ्री में, ठीक है, उसके बारे में भी ये पूरा का पूरा यहाँ पे आपको सारे मिल जाएंगे। तो ये आपको यहाँ पूरे के पे, पूरे पेपर जो है यहाँ पे मिल जाएंगे। इनमें इन्होंने खूब सारे क्वेश्चन जो है ड्रॉप भी किए हैं, बहुत सारे ड्रॉप किए हैं। यहाँ बीच में तो एक वो हिंदी का पेपर था, इंग्लिश का पेपर था, उसमें इन्होंने खूब ड्रॉप कर रखे थे। तो ये आप इसमें जाओगे तो आपको पूरा का पूरा हर एक सवाल के बारे में मिल जाए। अब ये वाला, इसकी मैं बात कर रहा था, ये देखो भाई साहब, आप भाई साहब ये देखो हिंदी वाला पेपर, इसमें देख रहे हो drop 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 drop, कितने सारे ड्रॉप किए हुए हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा जूम करके दिखाता हूं, अब आपको दिखाई देगा। ये देखो यहाँ पे ड्रॉप ड्रॉप, नीचे देखो दो ड्रॉप, ये खूब सारे खूब सारे ड्रॉप। और इधर इस वाले पेपर में भी ये कौन सा है, इसमें भी बहुत ड्रॉप है। ये हिंदी का, हिंदी का और ये होम साइंस का पेपर, बहुत सारे ड्रॉप, इतने सवाल इन्होंने ड्रॉप किए हैं। तो इन्हें मतलब पहले से पेपर बना के उसके बाद दोबारा चेक करना चाहिए था, पर जो भी है अभी तो आपने चैलेंज नहीं किया, उससे पहले ही इन्होंने ड्रॉप किया है। अच्छा, ड्रॉप वाले सवाल का क्या होगा, तो यार जनरली क्या होता है कि जो भी एग्जाम होते हैं उनमें अगर कोई क्वेश्चन ड्रॉप करते हैं तो वो लोग क्या करते हैं, अब यहाँ पे पता नहीं कैसे करेंगे वो चीज़ मुझे भी नहीं आइडिया, ना किसी को आइडिया, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम एग्जाम करा रहे हैं, ये क्या पॉलिसी अपनाएंगे। उनमें क्या होता है, मान लो कि देखो अब इसमें आपको करने थे चालीस सवाल, फोर्टी करने थे, लेकिन मान लो कि इन्होंने तीन सवाल ड्रॉप कर लिए, अब बचे कितने, थर्टी सेवन एक तरह से, है ना। अब वैसे तो पचास में तो तुम फोर्टी सेवन बचे हैं, अब फोर्टी में से थर्टी सेवन बचे हैं, पता नहीं ये कैसे करेंगे वो आइडिया इनका जाने। तो उनमें क्या होता है, जैसे मान लो कि फोर्टी क्वेश्चन है, तीन ड्रॉप कर लिए, थर्टी सेवन मार्क्स टू हंड्रेड के, अब सवाल पांच नंबर का नहीं रहेगा, अब two hundred divide by thirty seven होगा। तो एक सवाल जैसे मान लो कि करीब साढ़े पांच नंबर का हो गया, तो ऐसे करके होता है दूसरे एग्जाम में। यहां पे क्या होगा, मुझे ये लग रहा है कि शायद जो सवाल ड्रॉप किया है, जिस बच्चे ने वो सवाल अटेम्प्ट किया है उनको प्लस फाइव देंगे, जिसने अटेम्प्ट ही नहीं किया उसको नहीं देंगे। तो यहां पे अपना जो मेरा मानना है, इन्होंने कोई क्लैरिफाई नहीं किया है, ना नीचे मैंने आपको लास्ट पेज भी दिखा दिया, नहीं बताया है कि ड्रॉप वाले सवाल का क्या होगा, पर होगा क्या मैं बता देता हूं। जिस भी बच्चे ने वो सवाल ड्रॉप किए, ड्रॉप वाला अटेम्प्ट किया है उसको प्लस फाइव मिलेंगे, जिसने नहीं किया है उसको कुछ नहीं मिलेगा, यही इनका होगा, ठीक है। तो ये था हमारे आज के इन जो भी दो पीडीएफ इन्होंने बताए कि उनके बारे में मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया है। बाकी अभी जब आंसर की आ जाएगी इवनिंग में करीब जब भी, तब मैं आपको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे चैलेंज करना है एक लाइव सेशन के थ्रू। तो बस ये था भाई अपना आज का सेशन, ठीक है। तो मिलते हैं लाइव में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you guys.